तो कैसे हैं आप लोब I hope कि आप सब भी बहुत ही अच्छे होंगे तो guys आज का वीडियो काफे इंट्रस्टिंग होने वाला है क्योंकि guys आज की वीडियो में हम आपको explain करने वाले हैं कि आप जो 12 voltage की bike battery, car battery या inverter battery किसी भी battery को अगर आप charge करते हैं तो उसमें यह जो bridge बनाते ह और इसमें आपको कौन सा diode लेना है और solar panel से जब आप batteries को charge करते हैं तो कौन सा solar panel लेना है और कौन से solar panel के लिए कौन सा diode आपको यूज में लेना है तो आज आपको इस वीडियो आपकी सभी question का answer मिलने वाले हैं और guys अगर आप अमान चैनल पर नए हैं तो यह चैनल को subscribe कर लेना और उसमें लाइकन को प्रेस कर लेना क्योंकि हम इसी तरह की वीडियो दिलाते रहते हैं और अगर आपको solar projects के बारे में कुछ भी information जीए तो आप हमारे playlist में जाकर चेक कर सकते हैं तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं सब सब पहले आपको ब्रिज बनाने के 4007 आपको तभी purchase करना है जब आपका जो solar panel का output voltage वह एक ampere तक हो अगर आपके पास छोटा solar panel है और उसका output voltage 1 ampere तक हो तो आपको आपको IN400 वाले solar panel purchase करना है अगर आपका जो solar panel है उसकी जो output voltage है वो 3 ampere तक हो तो आपको IN5408 वाला solar panel वो डायोड purchase करना है और अगर आपका solar panel का output voltage 6 ampere तक तो 6 ampere तक हो तो आपको 6 A10 आपको यह सब मैंने description में दे रखें आप चाहूं तो वहां से purchase कर सकते हो आपके solar panel के according और अगर आपका solar panel 10 ampere तक electricity देता हो तो आपको 10 A10 वाला डायोड purchase करना है अब आपको कैसे पता चलेगा कि आपका solar panel कितना output voltage देता है तो उसके लिए आपको अभी चेक कर सकते हो उसके लिए आपको क्या चीच करना है कि हमारे पास आप देख सकते है चोटा से बड़ा और उससे भी बड़ा solar panel है यह जो चोटा solar panel है या फिर यह तीनों ही solar panel हमारी 12 वोल्टेज की वेटरी को 101 परसेंट तरीके से चार्ज कर देंगे क्योंकि यह तीनों ही 12 वोल्टेज की है बड़ आपको कैसे चेक करना है तो इसके solar panel के पिछे आपको यह जो information दी होती है इसको आपको ध्यान से दे देखना है और कौन से आप देख सकते हैं हमारे पास एक छोटा solar panel है इसका output वोल्टेज 22 है तो इसे 12 वोल्टेज की बेटरी चार्ज कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि हमारा जो solar panel का MPR है यह 0.39 MPR तो जैसा कि मैंने आपको बताए था कि 0.1 MPR भी पूरा नहीं है तो आ इन 4007 वाला डायोड यूज में ले सकते हैं बड़ गई जैसे मैं आपको इससे थोड़ा सा बड़ा वाला solar panel दिखाता हूं यह आप देख सकते हैं कि हमारे पास बड़ा solar panel है उसके लिए जो हमारे पास MPR है 4.19 MPR है एड मेंज यह है कि इसका जो MPR है वो 3 MPR से भी जादा ह तो इसके लिए आपको 6,8,10 वाला डायोड यूज में लेना है तो आपको समझ चुके होंगे कि आपको यहां से MPR यहां पे लिखा हो भी है current maximum power MPR मतलब इसमें कितना maximum MPR तक electricity आती है तो जिसके आगे यह लिखा होता है 4.19 MPR यह आपको चेक कर लेना आप इसके according आपको ड डायोड परचेस करने है अब आपको डायोड का ब्रिज बनाने के लिए क्या करना है कि यह जो हमारे पास डायोड दिख रहे हैं इनकी दोनों पट्टी को एक साइड रखना है यह आप देख सकते हैं इनकी पट्टी को एक साइड रखना है और बाकी सेकेंड टर्मिनल को ए एक साथ कनेक्ट कर देना है इधर वाला जो सिरह उसको खुला चोड़ देना है फिर क्या करना है आपको कि इस तरीके से मैंने यह जो दो बनाए यह आप देख सकते हैं इधर यह बिना पट्टी वाले एक साथ कनेक्ट है और इधर आप देख सकते हैं कि इनकी जो पट्टी है यह दोनों एक साथ connected है अब इन दोनों को आपको इस तरीके से connect कर देना है यह आप देख सकते हैं इस तरीके से और जैसे आप इस तरीके से connect करते हैं तो हमारा जो ब्रीज है यह बनकर complete हो इस तरह का bridge बनाने के बाद अगर आपको इसमें capacitor का use करना हो तो आपको कहां पर करना है तो यह आप देख सकते हैं एक पट्टी और एक बीना पट्टी वारा टर्मिनल इधर भी आप देख सकते हैं एक पट्टी और बीना पट्टी यहाँ पर दोनों पट्टी एक साथ connect है और यहाँ पर बीना एक साथ connect है तो एक पट्टी और एक बिना पट्टी वाले में केपिसेटर का एक positive और इधर आपको केपिसेटर का एक negative यहाँ पर आपको इन दोनों के बीच में यहाँ पर केपिसेटर कनेक्ट करना है और उस केपिसेटर में इधर आपको positive कनेक्ट कर देना है solar panel का और इधर आपको solar panel का negative wire connect कर देना है और इन दोनों को आपको battery से connect कर देना है इस तरीके से आप अपना bridge complete कर देना है यह आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको capacitor भी इसमें connect कर लेना है कि यहाँ पर जो बिना पट्टी थी उन दोनों में यह आप देख सकते हैं इन दोनों टर्मिनलों में आपको battery connect करना है इधर बेटरी का positive इधर बेटरी का negative और इन दोनों जिन में capacitor लगा हुआ है उन में आपको solar panel के दोनों wire connect करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं solar panel का negative आपको इस side connect करना है जहाँ पर capacitor में आपको पट्टी मिलती है इड मेंज यह है कि आपको solar panel में negative terminal solar panel का यहाँ पर connect करना है और solar panel का positive आपको यहाँ पर connect करना है इस तरीके से हमारा जो bridge है वो बनकर complete होगा इस तरीके का bridge बनाके आपको अपनी किसी भी 12 voltage की battery को किस तरह charge करना है I hope कि आपको समझ में आया होगा और guys अगर आपको किसी भी bike की battery या फिर trucker की battery को charge करना है तो मैंने description में वीडियो दे रखिए या फिर आप हमारी playlist में जाकर check कर सकते हैं कि किस तरीके से आप अपने batteries को solar panel के से charge कर सकते हैं बस यह इसका जो connection था यह मैंने explain कर दिया अगर आपको वीडियो पसंद है तो एक लाइक जरूर से कर देना मैं मिलता हूं किसी next वीडियो में किसी नए वीडियो में या फिर किसी नए टोपिक में तब तक के लिए डाटा बाई बाई जैनी जैना